हेलो दोस्तों, Soch Grahani Ki में आपका स्वागत है। दोस्तों, दिवाली एक ऐसा त्यौहार होता है जिसे हम बहुत उल्लास के साथ मनाते हैं। यह त्यौहार हमारे अकेले का नहीं होता है, बल्कि पूरा भारतवर्ष में इसे मनाया जाता है। और दिवाली में हम सभी अपने घरों को डेकोरेशन से अच्छे से अच्छे सजाने की कोशिश भी करते हैं। लेकिन घर को सजाने के लिए जब हम मार्केट से सामान खरीदने जाते हैं तो वो काफ़ी महंगे दामों में मिलते हैं। या तो हम ऑफलाइन खरीदें या ऑनलाइन, वो सारे के सारे बहुत महंगे होते हैं। तो दोस्तों, यह वीडियो आज का हमारा घर के बेकार सामानों से बनाएंगे कुछ ऐसा आकर्षक जो आपके काफ़ी पैसे भी बचाएंगे और ये देखने में भी बहुत ही सुंदर बनेंगे। तो जैसा कि आपने देखा है कि इसके लिए हमने लिया है विनीगर का बोतल, एल्यूमिनियम पेपर का अंदर वाला रोल और हमने लिया है 100 बार का ढक्कन। एल्युमिनियम के रोल को 1 इंच पर निशान लगाकर कट कर लेना है और 1.5 इंच की कांटी उसमें कुछ इस तरह से लगा लेना है। लगाने के बाद बोतल में कुछ हमें इस तरह से सेट कर देना है, जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं। विनीगर के बोतल में नीचे की ओर से एक एक करके रोल को लगाते जाना है। अगर आपको लगे कि बोतल में यह नहीं अंदर जा रहा है, दब रहा है, तो एक कांटी से पहले आप गरम करके निशान भी लगा सकते हैं। यह बनने के बाद काफ़ी ही सुंदर दिखने लगता है। सारे कटिंग को हमने इसमें सेट कर दिया है और अब गोल्डन कलर से इस बोतल और पेपर के कटिंग को अच्छे से हमें पेंट कर देना है, जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं। अच्छे से कलर लगने के बाद और सूखने के बाद यह कुछ इस तरह से दिखेगा। अब हमें चाहिए गोल्डन कलर का हार्ड पेपर और हमने 100 बार का ढक्कन लिया था। ढक्कन के साइज के पेपर को 2 कटिंग कर लेंगे। तो 2 पेपर का कटिंग हमने ढक्कन के अनुसार कटिंग कर लिया है। अब पेपर पर लगा लेंगे फेविकॉल। गोलाकार पेपर पर अच्छे से हमें फेविकॉल को हर तरफ से लगा लेना है और अब ढक्कन के एक साइड में इसे चिपका लेंगे। इसी तरह दूसरे पेपर को भी फेविकॉल लगाकर और ढक्कन के ऊपर वाले भाग में चिपका लेंगे।
हाथों से अच्छे से दबाकर इसे चिपका लेना है ताकि ये सब तरफ से अच्छे से चिपक जाए। जब यह चिपक जाए तब इसको ऊपर वाले भाग में फेविकोल लगा देंगे और एक सुंदर सा लेस इस पर चिपका देंगे। ये देखने में और भी सुंदर लगने लगता है। और यह तैयार हो गया हमारा स्टैंड। अब बीच में भी थोड़ा सा गम लगा लेंगे। उसके बाद बोतल जिसको हमने तैयार किया था स्टैंड, उसको इस तरह से चिपका देंगे। और ये हमारा तैयार हो चुका है दिया स्टैंड, जो देखने में काफ़ी ही प्यारा लग रहा है। अब इसके बाद सुंदर सा एक छोटा सा रंगोली बनाकर तैयार कर लेंगे। और ये हमारा छोटा सा रंगोली बनकर तैयार हो चुका है। अब इसके ऊपर में दिया स्टैंड को रख देंगे, जो देखने में काफ़ी ही सुंदर लग रहा है। अब अगर आप चाहें तो इस पर कुछ इस तरह के भी कैंडल लगाकर रख सकते हैं। इस तरह का कैंडल भी इसे आकर्षक बना सकता है। आप देख सकते हैं ये देखने में बहुत ही बढ़िया लग रहा है। या फिर आप चाहें तो इस स्टैंड पर मिट्टी के छोटे छोटे दिए भी रख सकते हैं। यह एक ऐसा स्टैंड है जिसे आप जैसे चाहें वैसे अपने घर पर सजा सकते हैं, या फिर आप घर पर ये छोटे छोटे कैंडल बनाकर भी रख सकते हैं। इस कैंडल का वीडियो आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं, या ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके भी आप इसे देख सकते हैं। ये घर पर बहुत आसानी से बनकर तैयार हो जाता है। तो आप चाहे तो इस कैंडल दिए का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये भी इस स्टैंड को काफ़ी ही आकर्षक बना देता है। जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं, ये देखने में बहुत ही प्यारा लग रहा है और इसे बनाने में कोई भी खर्च नहीं पड़ा। जैसा कि आपने देखा, बेकार चीज़ों से कितना बढ़िया सा स्टैंड बनकर तैयार हो चुका है और इसे आप जैसे चाहें वैसे यूज भी कर सकते हैं और देखने में काफ़ी आकर्षक भी लग रहा है। जबकि ऐसे स्टैंड हम मार्केट से ख़रीदने जाते हैं तो काफ़ी महंगे दामों में मिलते हैं। तो दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। साथ साथ अपने दोस्तों को साथ में शेयर जरूर कीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। साथ ही बेल बटन भी दबा दीजिएगा, जिससे नेक्स्ट वीडियो आप तक आसानी से पहुंच जाएगा। तो दोस्तों, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय।